ऐसा कोई सगा नहीं जिसे नीतीश ने ठगा नहीं। नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। तो आखिर bihar में कौन है वो ठग्गू का लड्डू? ऐसा हम नहीं कह रहे, ऐसा कहना है राजद के एमएलसी सुनील सिंह का और ये लालू परिवार के खास एमएलसी हैं। बता दें कि कुछ बीते कुछ दिनों से लगातार सीएम नीतीश कुमार और राजद एमएलसी सुनील सिंह के बीच जो है पोस्ट वॉर चल रहे हैं। लगातार सुनील सिंह अपने पोस्ट के जरिए नीतीश कुमार पर हमलावर होते नजर आ रहे हैं। आए दिन ऐसे ऐसे कमेंट और ऐसे ऐसे पोस्ट अपने सोशल मीडिया पर राजद के एमएलसी सुनील कुमार सिंह जो है वो पोस्ट करते रहते हैं, जिसके बाद bihar की राजनीति गर्माती रहती है और सवाल ये खड़ा होता है कि क्या सुनील सिंह जो है वो नीतीश कुमार से गरमाए हुए हैं। बता दें कि सुनील सिंह और नीतीश कुमार के बीच मामला बीते दिनों इतना बढ़ जाता है कि उसमें tejashwiyadav को भी इंटरफेयर करना पड़ जाता है दोनों को शांत करवाने के लिए। और अब ऐसे में एक बार फिर से सुनील कुमार सिंह ने अपने एक अपने Facebook पर एक पोस्ट किया है जिसमें उन्होंने कुछ ऐसा लिखा है जिसके बाद bihar की राजनीति में एक बार फिर से बड़ा बॉम्ब फटने वाला है। इस वक्त आपकी स्क्रीन पर जो पोस्ट स्क्रॉल कर रही है वो पोस्ट है आरजेडी एमएलसी सुनील कुमार सिंह की, जिसमें उन्होंने एक फोटो पोस्ट किया है जिसमें हाथ में मिठाई का डब्बा लेकर के वो खड़े हैं, जिसमें लिखा हुआ है ठग्गू का लड्डू। और साथ ही साथ अपने पोस्ट में लिखते हैं कि काफ़ी अरसे उपरांत मैं बीती रात तेजस राजधानी एक्सप्रेस ट्रेन से नई दिल्ली से patna का सफ़र कर रहा था। कानपुर स्थित मेरे किसी शुभचिंतक को यह जानकारी प्राप्त हुई कि मैं ट्रेन से ही नई दिल्ली से patna जा रहा हूं। अंततः उन्होंने मुझे सौगात स्वरूप कानपुर सेंट्रल स्टेशन पर वहां का मशहूर ठग्गू का लड्डू गिफ्ट किया। इसके डब्बे पर ही लिखा हुआ कि कोई ऐसा सगा नहीं जिसे हमने ठगा नहीं। इस स्लोगन को पढ़ते ही मेरे मन में तरह-तरह और भांति-भांति की बातें उमड़ने और घुमड़ने लगी, जो संभवतः bihar के मौजूदा राजनीतिक परिप्रेक्ष्य में बिल्कुल सटीक बैठता है। बता दें कि राजद एमएलसी सुनील कुमार सिंह आए दिनों अपने बयानों के कारण सुर्खियों में रहते हैं। राजद एमएलसी अपने कई विवादित बयानों से सहयोगी जदयू और विपक्ष के निशाने पर भी रहे हैं। कई बार उनके राजद छोड़ बीजेपी का दामन थामने की कयास भी लगाए जा चुके हैं। हालांकि इन कयासों को गलत ठहराते हुए लालू परिवार के खास एमएलसी सुनील कुमार सिंह ने कहा कि वो हमेशा राजद पार्टी और राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद का ही साथ देंगे। वहीं दूसरी ओर सुनील कुमार सिंह सीएम नीतीश के से खुश नजर नहीं आते हैं। राजद एमएलसी ने कई बार अपने सोशल मीडिया पर पोस्ट कर नीतीश कुमार पर इशारों इशारों में निशाना भी साध चुका है। वहीं एक बार फिर सुनील कुमार सिंह ने अपने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट साझा किया है जिससे राजनीतिक बाजार जो है वो गर्मा सकती है। राजद एमएलसी अपने पोस्ट में इशारों इशारों में bihar के किसी नेता को ठग्गू बता रहे हैं उन्होंने ठग्गू का लड्डू का सहारा लेकर कहा कि ऐसा कोई सगा नहीं जिसे हमने ठगा नहीं। वहीं अब लालू परिवार के खास एमएलसी की निशाना किस नेता पर है यह तो वही बता जो है वही बता पाएंगे, लेकिन Facebook पोस्ट देखने से यही अंदाजा लगाया जा सकता है कि वे इशारों इशारों में नीतीश कुमार पर ही तंज कसते नजर आ रहे हैं। तो देखिए, जहां एक तरफ जब से bihar में महागठबंधन की सरकार बनी है, जब से नीतीश कुमार बीजेपी का दामन छोड़ करके, नीतीश कुमार बीजेपी का साथ छोड़ करके tejashwiyadav के साथ, राजद के साथ मिलकर के bihar में सरकार चला रहे हैं, लगातार बीजेपी की तरफ से ये सवाल खड़े किए जा रहे हैं और लगातार बीजेपी नीतीश कुमार के ऊपर ये कहकर हमलावर है कि नीतीश कुमार पलटू राम है, ऐसा कोई सगा नहीं है जिसे नीतीश कुमार ने ठगा नहीं। और अब ऐसे में उनके ही साथ जिस, जिस राजद के साथ मिलकर के वो सरकार चला रहे हैं, उसी राजद के एमएलसी और लालू प्रसाद यादव के खास, उनके परिवार के खास कहे जाने वाले, अ, रा, राजद एमएलसी सुनील कुमार ने अब एक पोस्ट के जरिए नीतीश कुमार पर बड़ा निशाना साधा है। उन्होंने इनडायरेक्टली ना नीतीश कुमार का नाम लिया है और ना किसी राजनीतिक दल का नाम लिया है। उन्होंने एक ऐसा पोस्ट किया है जिसके बाद bihar की राजनीतिक बाजार जो है वो गर्मा सकती है। उन्होंने ठग्गू का लड्डू, अ, जो मिठाई का डब्बा है वो लेकर के एक अपनी तस्वीरें साझा की है और साथ ही साथ उन्होंने ये भी लिखा है कि कौन है वो bihar का ठग्गू का लड्डू, और साथ ही साथ उन्होंने ये भी लिखा है कि ऐसा कोई सगा नहीं जिसे हमने ठगा नहीं। तो अब जो है राजद के एमएलसी सुनील कुमार के इस पोस्ट के बाद bihar की राजनीति किस ओर जाने वाली है, जदयू की तरफ से क्या कुछ पलटवार और क्या कुछ जवाब आएगा, उसके साथ हम हाजिर होंगे। फिलहाल हमें दे इजाजत।